बच्चों नमस्कार। बच्चों हम लोग कक्षा नौवीं गणित में महत्वपूर्ण प्रश्नों की श्रृंखला में 3 anko wale prashn को पढ़ रहे हैं बच्चों। और 3 anko wale prashn में हमने पूर्व क्लास तक के नौ, ए, लगभग 8 प्रश्नों को हल कर लिया है। आज हम पढ़ेंगे प्रश्न क्रमांक नौवां से और उनके आगे। तो चलिए देखते हैं प्रश्न क्रमांक 9। प्रश्न है, दिए गए चित्र में यदि पी क्यू समानांतर एस टी कोण पी क्यू आर बराबर 110 अंश और कोण आर एस टी बराबर 130 अंश हो तो क्यू आर एस कोण क्यू आर एस का मान ज्ञात कीजिए। स्क्रीन पर आपको चित्र दिखाई दे रहा है बच्चों, ध्यान से देखिए। कोण पी क्यू आर, चित्र में आप देख पा रहे हैं कोण पी क्यू आर, ये देखिए पी क्यू आर 110 अंश दिया हुआ है। उसी प्रकार आर एस टी आर, यहाँ पर आर एस टी अर्थात ये एस है बच्चों, यहाँ पर आर एस टी 130 अंश दिया हुआ है। हमको Q R S, Q R S अर्थात इस कोण का मान हमको मालूम करना है। क्या करना है बच्चों, ज्ञात करना है। तो चलिए देखते हैं। तो सबसे पहले देखेंगे आर से जो गुजरने वाली रेखा है, आर से गुजरने वाली रेखा है एन एम जो एस टी के समांतर है। तो यहाँ हम लिख लेते हैं, अ, पी क्यू किसके समांतर होगा, अ, और एस टी किसके समांतर होगा। तो सबसे पहले देखेंगे चित्रानुसार हल करके लिखते हैं बच्चों। अ, पी क्यू, चूंकि पी क्यू समांतर होगा एस टी के और एस टी समांतर होगा एम एन के। चित्र को आप भली भांति देख पा रहे हैं। पी क्यू जब ऐसा होगा तब क्या होगा, पी क्यू समांतर हो जाएगा एम एन के। पी क्यू किसके समांतर हो जाएगा बच्चों, एम एन के हो जाएगा। चूंकि अब यहाँ पर देखेंगे, चूंकि एस टी समानांतर है एम एन के, इसलिए कोण टी एस आर, ध्यान समझेंगे बच्चों, T S R, T S R धन कोण S R M, S R M, S R M, ये देखिए एस आर एम, ये वाला कोण हमने लिया है। एस आर एम बराबर एक सौ दस, एक सौ, सॉरी, एक सौ अस्सी अंश हो जाएगा। एक सौ अस्सी अंश क्यों? क्योंकि एक ही ओर के बने अंतःकोण का योग 180 अंश होता है। कोण टी एस आर दिया हुआ है 130 अंश, देख लीजिए आप चित्र में दिया हुआ है 130 अंश लिखा हुआ है, प्रश्न में दिया हुआ है। कोण एस आर एम हमको ज्ञात करना है बराबर 180 अंश। अब यहाँ पक्षांतर कर दीजिए बच्चों, कोण एस आर एम बराबर हो जाएगा 180 ऋण 130 बराबर हो जाएगा 50 अंश। कितना मिल जाएगा यहाँ पर, 50 अंश मिल जाएगा। चूंकि हमको ये भी मालूम है कि पी क्यू समानांतर किसके, एम एन के, पी क्यू समानांतर एम एन के। जब पी क्यू समानांतर एम एन के है तब कोण पी क्यू आर, कोण पी क्यू आर, ध्यान से देखिएगा बच्चों, कोण पी क्यू आर बराबर होगा कोण क्यू आर एम के, कोण क्यू आर एम के क्यों बराबर होगा, एक आंतर अंतर कोण से दोनों बराबर होंगे, अर्थात कोण Q R S Q R S चित्र को आप ध्यान से देखिए, क्यू आर एस प्लस कोण S R M S R M बराबर दिया हुआ है यहाँ पर एक सौ दस अंश। कितना दिया हुआ बच्चों? एक सौ दस अंश। यहाँ पर हम लिख देते हैं एक सौ दस अंश। अब क्यू आर एस का मान हमको मालूम करना है, एस आर एम हमने ज्ञात कर लिया है। कितना ज्ञात किया था एस आर एम? पचास अंश ज्ञात किया था। तो कोण क्यू आर एस बराबर हो जाएगा एक सौ दस ऋण एस आर एम अर्थात एक सौ दस ऋण पचास, एक सौ दस ऋण पचास, एक सौ दस में पचास घटा दीजिए बच्चों, हमको मिल जाएगा साठ अंश। कितना मिल जाएगा? साठ अंश। अर्थात कोण क्यू आर एस जो हमको प्रश्न अनुसार ज्ञात करना था, क्यू आर एस हमको प्राप्त हो जाएगा साठ अंश। कितना अंश प्राप्त हो जाएगा बच्चों? साठ अंश। और यही इस प्रश्न का क्या होगा? आंसर होगा। तो कितना हमको आंसर मिला बच्चों? क्यू आर एस का मान साठ अंश। कितना प्राप्त हुआ? साठ अंश। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित के लिए बारंबारता सारणी एवं संचयी बारंबारता सारणी बनाइए। अंक दिया हुआ है दस से कम, बीस से कम, तीस से कम, चालीस से कम, पचास से कम, साठ से कम और सत्तर से कम। उसी प्रकार छात्र संख्या दिया हुआ है बच्चों, छात्र संख्या दो, आठ, बारह, उन्नीस, इक्कीस और बयालीस और साठ। तो चलिए बारंबारता और संचयी बारंबारता सारणी हम एक साथ बना लेते हैं। बारंबारता एवं संचयी बारंबारता सारणी, संचयी बारंबारता सारणी। इसके लिए आपको क्या करना है बच्चों, कॉलम का निर्माण कर लेना है। कैसे कॉलम का निर्माण करेंगे ध्यान समझिएगा, मैं आपको बता रहा हूँ कॉलम का निर्माण आपको कैसे करना है। इसके लिए सबसे पहले देखेंगे बच्चों अंक, हम लिख लेंगे यहाँ पर अंक। अंक के बाद लिखेंगे छात्र संख्या, ये इस तरह से हम अंक के लिए निर्धारित कर लिए स्थान। फिर हम देखेंगे छात्र संख्या, जिसको हम बारंबारता बोलेंगे यहाँ पर छात्र संख्या। छात्र संख्या के बाद संचयी बारंबारता, संचयी बारंबारता, ये इस तरह से आप लिख लेंगे संचयी बारंबारता। सबसे पहले हम चलेंगे बच्चों अंक जो दस से कम अर्थात दस से कम मतलब शून्य से दस हम समझेंगे उसको, शून्य से दस, बीस से कम अर्थात दस से बीस, तीस से कम अर्थात बीस से तीस, इसी प्रकार तीस से चालीस, चालीस से पचास, पचास से साठ और लास्ट में दिया सत्तर से कम तो अर्थात साठ से सत्तर। हम यहाँ तक इसको लिख लेते हैं साठ से सत्तर तक। लास्ट में हो जाएगा बच्चों योग, यहाँ पर हम लिख लेंगे योग टोटल। अब छात्र संख्या हम कैसे ज्ञात करेंगे? सबसे पहले दिया हुआ है दो, दो में हम किसी चीज को नहीं घटाएंगे तो दो का दो आप पहले उतार लीजिए। उसके बाद दिया हुआ आठ, क्या दिया हुआ है साड़ी में आठ, ध्यान से देखेंगे प्रश्न को, आठ दिया हुआ है तो अर्थात आठ में हम दो को घटा देंगे, पूर्व संख्या को आठ में दो घटाने से हमको मिल जाएगा छः। इसी प्रकार बारह दिया हुआ है, पूर्व संख्या को फिर घटा देंगे, बारह में आठ तो मिल जाएगा हमको चार। फिर उन्नीस दिया हुआ है, उन्नीस में पूर्व संख्या बारह को घटा देंगे अर्थात हमको मिल जाएगा उन्नीस बारह घटाने से सात। फिर अगली संख्या दिया इकतीस, इकतीस में हमने पूर्व संख्या उन्नीस को घटा देंगे तो हमको मिल जाएगा बारह। फिर इकतीस के बाद दिया हुआ है बच्चों बयालीस, बयालीस में पूर्व संख्या इकतीस घटा देंगे तब हमको मिल जाएगा ग्यारह मिल जाएगा। और उसी प्रकार लास्ट में साठ दिया हुआ है तो साठ में हम पूर्ण संख्या बयालीस घटा देंगे तो अब हमको प्राप्त हो जाएगा साठ में बयालीस घटा देंगे तो अट्ठारह प्राप्त हो जाएगा। कितना प्राप्त हो जाएगा? अठारह। यह है बारंबारता सारणी और बारंबारता सारणी का निर्माण हो गया। सबको जोड़ दीजिए, छः दो आठ चार बारह सात उन्नीस दो इकतीस दस इकतालीस एक बयालीस दस बावन बावन और आठ साठ, कितना मिल जाएगा? साठ। तो यहाँ पर आप लिख लेंगे साठ। फिर चलते हैं संचयी बारंबारता। संचयी बारंबारता में दो का दो हो जाएगा, फिर दो और ये छः को जोड़ देंगे, दो धन छः बराबर हो जाएगा आठ, फिर उसी दो धन छः धन फिर अगला दिया है चार, आठ चार बारह हो जाएगा बच्चों। फिर दो धन छः धन चार धन सात, सात उसमें फिर बढ़ जाएगा तो बारह सात हो जाता है उन्नीस। इसी प्रकार दो धन छः धन चार धन सात और उसके साथ क्या बढ़ जाएगा, सात के बाद बारह बढ़ जाएगा और उन्नीस और बारह होता है इकतीस। फिर उसके बाद हम चलेंगे बारह के बाद फिर उसमें जुड़ जाएगा दो छः चार सात बारह और उसके साथ जुड़ जाएगा ग्यारह। जब ग्यारह जुड़ जाएगा तो इकतीस और एक बत्तीस दस बयालीस हो जाएगा। उसके बाद फिर जुड़ जाएगा दो छः चार सात बारह ग्यारह और आखिरी में जुड़ जाएगा अठारह। कितना जुड़ जाएगा? अठारह। और बयालीस अठारह जोड़ देंगे तो बयालीस और आठ पचास और दस साठ। तो इस तरह से ये संचयी बारंबारता सारणी प्राप्त हो जाती है। अगला प्रश्न है, यदि कास ए बराबर चार बटे पाँच, कास ए बराबर चार बटे पाँच हो तो काट ए ऋण साइन ए बटे दो टेन ए का मान ज्ञात कीजिए। तो सबसे पहले कास ए जो दिया है चार बटे पाँच, इसको लेकर हम चलते हैं। दिया है कॉस ए बराबर चार बटे पाँच, कास ए का मान दिया है चार बटे पाँच। अब कास को हम सेक में बदल लेते हैं क्योंकि सर्वसंख्या के रूप में हमको एक फार्मूला में मिलेगा, आगे हम आपको बताएंगे। कास को जब हम सेक में बदलते हैं बच्चों तो ये उल्टा हो जाएगा क्योंकि कास का उल्टा सेक होता है, ऐसे वो चार बटे पाँच, इसको हम लिखेंगे पाँच बटे चार, ये उल्टा हो जाएगा, पाँच बटे चार हमको प्राप्त हो जाएगा। अब चूंकि एक सर्वसंख्या हमको मालूम है कि one plus tan square theta अर्थात टेन स्क्वायर ए, यहाँ पर ए दिया हुआ है तो बराबर होता है सेक स्क्वायर थीटा अर्थात सेक स्क्वायर ए, ये एक फार्मूला होता है, एक सर्वसंख्या है। One plus tan square A equal, अब सेक का मान हमको ज्ञात है बच्चों पाँच बटे चार, तो यहाँ पर five by four whole square कर देंगे। One plus tan square A equal हो जाएगा पाँच पंचे पच्चीस और चार चौक सोलह, पच्चीस बटे सोलह हो जाएगा। एक को हम पक्षांतर कर देते हैं यहाँ पर, तो टेन स्क्वायर ए बराबर हो जाएगा पच्चीस बटे सोलह ऋण एक, पच्चीस बटे सोलह ऋण एक हो जाएगा। टेन स्क्वायर ए बराबर हो जाएगा, टेन स्क्वायर ए बराबर पच्चीस ऋण सोलह बटे सोलह, सोलह लघुत्तम आ जाएगा बच्चों यहाँ पर। टेन स्क्वायर ए बराबर हो जाएगा पच्चीस में सोलह घटा दीजिए, सोलह नौ पच्चीस, नौ बटे सोलह। टेन ए बराबर हो जाएगा नौ बटे सोलह का वर्गमूल अर्थात तीन तिया नौ और चार चौक सोलह, ये टेन ए का मान ज्ञात हो गया। अब टेन ए का मान ज्ञात होने से अब काट का मान हम ज्ञात कर सकते हैं, इसलिए काट का मान हो जाएगा इसका आप उल्टा अर्थात चार बटे तीन, ये टेन का मालूम होने से काट मालूम हो जाएगा।
अब प्रश्न में हमको कास ए पुनः दिया हुआ, चलिए और सर्वसम का लगा लेते हैं। चूंकि हमको कास ए का मान मालूम है प्रश्नानुसार, कास ए बराबर कितना मालूम है, चार बटे पाँच। चूंकि हमको एक सर्वसम का और मालूम है, वो सर्वसम का क्या है बच्चों कि साइन स्क्वायर थीटा बराबर one minus cos square theta होता है, अर्थात साइन थीटा बराबर अर्थात साइन ए बराबर ये इस तरह से फार्मूला लगा देंगे one minus cos square theta, अर्थात यहाँ पर ए दिया तो ए बराबर वन माइनस कास का मान हमको ज्ञात है चार बटे पाँच, तो यहाँ चार बटे पाँच का वर्ग हो जाएगा, अर्थात एक ऋण चार चौक सोलह बटे पाँच पाँच पच्चीस, सोलह बटे पच्चीस हो जाएगा। पच्चीस से कम पच्चीस में सोलह घटा देंगे नौ बटे पच्चीस हो जाएगा, नौ बटे पच्चीस, नौ का वर्गमूल कितना होता है बच्चों, तीन होता है, और पच्चीस का वर्गमूल होता है पाँच। ये निकल गया किसका मान, साइन का मान निकल गया। अब हम चलते हैं पुनः प्रश्न की ओर, क्योंकि प्रश्न हमको ज्ञात करना था। क्या ज्ञात करना था, काट ए ऋण साइन ए पूरे का बटे टू टेन, ये हमको ज्ञात करना था। अब काट ए का मान क्या है, चार बटे तीन जो हमने ज्ञात किया है, साइन ए का मान क्या है, तीन बटे पाँच बटे two tan A, tan A का मान हमने ज्ञात किया था तीन बटे चार, ये इस तरह से मान हमने रख दिया। अब उसको हम आगे बढ़ाते हैं, चार बटे तीन और तीन बटे पाँच में तीन और पाँच का लस हो जाएगा पंद्रह, कितना हो जाएगा बच्चों, लस हो जाएगा पंद्रह, अर्थात पाँच चौक बीस, तीन तीन नौ, बीस ऋण नौ गुणा, यहाँ पर चार ऊपर चला जाएगा, या, या इसको चाहें तो आप काट सकते हैं, यहीं पर काट दें या बाद में काट लेंगे जैसा आप कहें। चलिए काट देते हैं, दो दूनी चार कट गया, दो ऊपर तीन नीचे, अर्थात दो बटे हो जाएगा ये तीन। अब बीस में नौ घटा दीजिए बच्चों, बीस में नौ घटाने से ग्यारह बचता है, ग्यारह बटे पंद्रह गुणित दो बटे तीन, ग्यारह दूनी कितना होता है बच्चों, बाईस होता है, ग्यारह दूनी बाईस और पंद्रह दिया पैंतालीस। क्योंकि बाईस और पैंतालीस एक दूसरे को विभाजित नहीं करेंगे, ना ही किसी संख्या से विभाजित होगी। यहाँ पर देखिए, क्योंकि कोई ऐसी संख्या नहीं दोनों का लसा या दोनों का मासा होता है एक, अर्थात बाईस बटे पैंतालीस ही प्राप्त होगा। यही हमारा क्या होगा, आंसर होगा, उत्तर होगा। बच्चों इस प्रश्न के साथ ही आज की क्लास हमारे यहीं समाप्त होता है। बच्चों वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर करिएगा। यदि आप चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। तो बच्चों आपसे फिर मुलाकात हुई अगली क्लास में महत्वपूर्ण प्रश्नों के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।